हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कैसे आप घर बैठे SBI bank के बैलेंस को जान सकते हैं घर बैठे सिर्फ एक मिस कॉल से। ठीक है दोस्तों, इसके साथ हम बात करेंगे हम घर बैठे आप मिनी स्टेटमेंट अपने बैंक की पिछली पाँच ट्रांजैक्शंस को कैसे जान सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम बात कर लेते हैं इन सब के बारे में। तो सबसे पहले दोस्तों आपको दिखाएगा कि आपका your mobile number not registered, तो आपको इसके लिए क्या करना है, ये कब दिखाएगा, कैसे से होगा। तो चलिए दोस्तों हम वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं और हम बताएंगे कैसे आपको करना है। तो आपको क्या करना है दोस्तों, आपको टेक्स्ट मैसेज में लिखना है आर ई जी और अपना अकाउंट नंबर। ठीक है दोस्तों, उसको भेज देना है zero seven two zero eight nine double three one four eight पे। जैसे आप मैसेज करोगे आपके पास मैसेज आ जाएगा। अगर आपका रजिस्टर्ड नहीं है तो आपके पास ये मैसेज आएगा, dear customer your mobile number not registered. ठीक है, फॉर दिस अकाउंट, ये आपके अकाउंट के साथ रजिस्टर्ड नहीं है। अगर आपके पास दूसरा मैसेज आता है, अगर आपका रजिस्टर्ड होगा तो आपके पास दूसरा मैसेज आएगा। वो मैसेज आपका क्या आएगा, आपके पास मैसेज आएगा दोस्तों, dear SBI customer you are successfully registered for SBI quick facility. Quick facility में क्या है दोस्तों, इसमें आपको मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड भी है और क्विक फैसिलिटी में आपको एक मिस कॉल करनी होती है जिससे आपकी पिछली पांच ट्रांजैक्शन की स्टेटमेंट आ जाती है। तो आपको क्या करना है उसके लिए, तो चलिए उसके बारे में भी हम बात कर लेते हैं। तो उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, आपको एक मिस कॉल करना है अपने रजिस्टर्ड मोबाइल से, किस नंबर पे, zero nine double two three eight double six double six six पे। ठीक है, यानी कि zero nine double two three eight five time six. जैसे ही आप इस नंबर पे रजिस्टर मोबाइल से मिस कॉल करोगे दोस्तों, और आपके पास आपको मिल जाएगी अपनी पांच लास्ट ट्रांजैक्शन की स्टेटमेंट। तो इस तरह से आप दोनों के दोनों केस में आपको यहाँ पे देख लो, आपके सामने है आपकी पिछली पांच ट्रांजैक्शन की स्टेटमेंट आपको इसके अंदर मिल जाएगी। तो इसमें आपको आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है या नहीं है, कौन सा मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है, और इसके अलावा आप पिछली पांच ट्रांजैक्शन का पता कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हमें कमेंट जरूर कीजिएगा और चैनल को subscribe कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।